जय हिंद व्यूवर्स, नेवी की जो एप्लीकेशन की विंडो है वो अभी जो रात गई है 12 बजे से वो ओपन हो गई है, उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जस्ट आपके सामने मैं शेयर कर देता हूं। तो पहली बात कि एक कैंडिडेट्स के मन में कुछ Confusion आ रहा है कि सर इसमें कुछ चार्जेस नहीं लग रहे हैं। जी हाँ, इसमें कोई चार्जेस नहीं है। और कुछ के मन में Confusion है कि पहले तो चार्जेज होता था और कई सारी जो Fake Application थी उसमें वो मेंशन था अराउंड टू फिफ्टी रुपीज़ या कुछ और अमाउंट, तो वो उस पर आप कन्फ्यूज ना होवे। जब आप online application अप्लाई करेंगे तो उसमें किसी तरह का कोई चार्जेस नहीं है। जो 60 प्लस जीएसटी है वो ये है कि आप online application अप्लाई करने के बाद आप download करना चाहते हैं तब जाके जो ये है कॉमन सर्विस सेंटर में, या जिसको आप जन सेवा केंद्र या पब्लिक यूटिलिटी सेंटर बोलते हैं, वहां से जाके आप download कर सकते हैं। वो भी ये प्योरली ऑप्शनल है, आपके खुद के रिकॉर्ड के लिए है। और जो notification है वो आप जब यूजर आईडी पासवर्ड से जब नेवी की वेबसाइट में लॉगिन करेंगे तब जाके आप download कर सकते हैं, या जो पहले जैसा मैंने बताया था कि डीएवीपी के वेबसाइट से आप वो जो PDF है वो download कर सकते हैं। कुछ और बातें, एक कैंडिडेट के मन में Confusion था, सर हमारे यहाँ 6 सब्जेक्ट है महाराष्ट्र से और मैंने 5 सब्जेक्ट उसमें फिलअप किया एंड इंग्लिश उसमें मैंने भरा नहीं क्योंकि इंग्लिश में मार्क्स कम था, तो उसमें कोई मैटर नहीं करता। आपका जो मेन सब्जेक्ट है that is physics and maths, वो आप करें, बाकी जो भी आपके अच्छे मार्क्स है उसको कर सकते हैं, वो कोई मैटर नहीं करता। मेन इंपॉर्टेंट बात है कि फिजिक्स एंड मैथ्स आप कंपलसरी सब्जेक्ट भरते हैं कि नहीं। इसके अलावा कुछ और चीज़ें, cutt off के बारे में बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं। व्यूवर्स, cutt off के बारे में किसी को कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है। यदि ये गेस वर्क में आप बिलीव करते हैं तो आपकी मर्जी, अदरवाइज मैं सजेस्ट करूंगा कि इस गेस वर्क में बिलीव ना करें, आप अपनी तैयारी रखें। You never know कि क्या पता कॉल ऑफ लेटर आ जाए। एंड अभी तो कोविड की वजह से पब्लिक इंटरेस्ट के लिए नेवी ने केवल टेन थाउजेंड कैंडिडेट्स को बुलाया है। हो सकता है अगले छः महीने बाद जब कोविड बेटर हो जाएगा तो सारे कैंडिडेट्स को एडमिट कार्ड इशू किया जाएगा और रिटन एग्जाम के लिए बुलाएंगे। रहा बात कि online एग्जाम बेटर है कि रिटन एग्जाम बेटर है, तो online एग्जाम में आप यदि गौर करें तो बहुत मेरिट हाई जा रही थी। अभी रिटन एग्जाम में हो सकता है कि थोड़ी सी और ट्रांसपेरेंसी हो और मेरिट अच्छी हो, फाइन। एक कुछ और बातें कि SSR का जो इनिशियल engagement है that is 15 years and double A के लिए 20 इयर्स। तो किसी के मन में ये आएगा कि मेरे सर SSR की जो है क्यों कम कमी है, डबल ए की क्यों ज़्यादा है। तो एक्चुअली बात यह है कि SSR की जो ट्रेनिंग कॉस्ट है वो थोड़ा सा कम है कंपेयर टू डबल ए। तो गवर्नमेंट ये चाहती है, नेवी ये चाहती है कि जब डबल ए जो है SSR से ऊपर, इसमें कोई शक नहीं है, उनका ट्रेनिंग पीरियड ज़्यादा है, उनका जो प्रमोशन है वो फास्ट है। ओके, इनफैक्ट कुछ हद तक कहें तो SSR जो है वो डबल ए के अंडर में काम करते हैं क्योंकि इनका ट्रेनिंग पीरियड के बाद डायरेक्ट इनको अच्छा प्रमोशन मिलता है। तो उस चीज़ों पे आप ना जाएं, आप बस इतना ध्यान रखें कि 15 इयर्स के बाद जो SSR को पेंशन के लिए एलिजिबल हो जाएंगे एंड डबल ए जो है वो 20 इयर्स तक, क्योंकि चाहती है कि ट्रेनिंग देने के बाद इस मैन पावर को अच्छे तरह से यूज करें, इनको अच्छा प्रमोशन दे, अच्छी फैसिलिटी दे और आगे नेवी के लिए बहुत यूज हो बेहतर तरीके से, इसीलिए इनको ट्वेंटी ईयर्स तक ये engagement है। फिफ्टीन ईयर्स में रिटायर कर देंगे तो नेवी को लगता है कि शायद इनसे हमने जितना हमने खर्च किया या जो ट्रेंड मैन पावर है उसको रिटायर करना सही नहीं है। तो ये गवर्नमेंट ने देश के लिए या नेवी के लिए ये सब डिसीजन लेके रखा है, तो वो अलग बात है। तो आप इससे कंफ्यूज मत होना कि क्यों SSR सब कुछ एक ही है, बस 15 इयर्स के बाद आप वॉलंटरी रिटायरमेंट ले सकते हैं एंड जो डबल ए है वो 20 इयर्स के बाद वॉलंटरी रिटायरमेंट पेंशन के साथ ले सकते हैं। वैसे 15 इयर्स के बाद सब लोग पेंशन के एलिजिबल हैं, ओके, लेकिन रिटायरमेंट जो है आपको तभी ले सकते हैं जब आप 20 इयर्स हो जाए डबल ए के लिए, और SSR तो 15 इयर्स है ही। उसके अलावा कुछ और बातें, पीएफटी एंड इनरोलमेंट के समय ही आपको जो सर्टिफिकेट है, जो भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट है, लाइक सर्टिफिकेट या मार्कशीट या डोमिसाइल सर्टिफिकेट या एनसीसी सर्टिफिकेट, तो वो उस समय आपको ओरिजिनल जो है वहाँ पे लेके जाना है। और फिलहाल जो Online Application विंडो है उसमें आपको ओरिजिनल ही स्कैन करके अपलोड करना है। कुछ कैंडिडेट्स के पास जो है 10+2 की ओरिजिनल सर्टिफिकेट, मार्कशीट एटसेट्रा नहीं है, तो आप कुछ कंफ्यूज ना हो, जो भी आपके पास है प्रोविजनल सर्टिफिकेट या आपने इंटरनेट से download किया है या स्कूल से स्टैंप लिया हुआ है, आप उसको अपलोड करें। उसके बाद जब आपकी जब रिटन एग्जाम होगा या इनरोलमेंट मेडिकल जब Chilka में होगा, जब आप क्वालिफाई होके जाएंगे, तो वहां पर भी ये दोनों टाइम में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा जो कि notification में मेंशन है। तो जब जब आपको आदेश दिया जाएगा कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आने के लिए, तो आप लेके आएंगे। और फिलहाल अभी आपके पास जो है उसको आप यूज़ करें, और तब तक तो आपको टाइम मिल ही जाएगा जब तक ये सारी चीज़ें होगी, रिटन एग्जाम होगा और वहाँ पे इनरोलमेंट मेडिकल होगा। तो ये आप चीज़ इसको ध्यान में रखें। उसके अलावा police verification जो डॉक्यूमेंट है वो आप download कर लीजिए, और वो आपको Chilka में ज़रूरत पड़ेगा जब आप फाइनल इनरोलमेंट मेडिकल के लिए जाएंगे, ट्रेनिंग के लिए जाएंगे, तो उसको अभी से कुछ ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात और कि जो date of birth है, एक हाँ नेगेटिव RT-PCR, उसके लिए क्या है, जो स्टैंडर्ड है कि 72 आवर्स से पहले तक वो आपका मैक्सिमम 72 आवर्स के पहले तक होना चाहिए, और वो आपको रिटन एग्जाम के समय लेके जाना है। और यहाँ पे एक और बात ध्यान रखें कि आप उसमें डेट और स्टैंप जहाँ से भी आप ये करा रहे हैं टेस्ट वो मेंशन कर लें। ओके, स्टैम्प भी जरूरी है ताकि पता चले कि कहाँ से आपने कराया। स्टैम्प थोड़ा सा ज़्यादा वो वैल्यू रखता है उन चीज़ों में, डेट और ये सारी चीज़ें तो फेक भी बनवा सकते हैं, तो आप स्टैम्प को रखें। यदि नहीं भी किया है वो तो खैर आगे ज़रूरत पड़ेगी तो आप दोबारा जाके करवा लेना यदि आप भूल जाते हैं तो। उसके बाद date of birth का भी कुछ Confusion आ रहा है, सर अगले इस बार तो मैं एलिजिबल नहीं हो पाऊंगा क्योंकि परसेंटेज कम है, अगले बार का date of birth क्या होगा? तो बहुत ईजी है, यदि इस बार का जो date of birth है वो मान लीजिए फर्स्ट फेब 2001 से लेके थर्टी फर्स्ट जुलाई 4 है इस बार, तो अगले छह महीने बाद यदि वैकेंसी आती है तो उसका जो date of birth होगा उसमें आप 6 मंथ इनिशियल और फाइनल वाले में जोड़ दीजिए। फॉर एग्जांपल जो फर्स्ट फेब 2001 है तो उसमें आप 6 मंथ जोड़ देंगे तो वो हो जाएगा फर्स्ट अगस्त 2001, और थर्टी फर्स्ट जुलाई 4 में आप जब 6 मंथ ऐड कर देंगे तो वो हो जाएगा thirty first July thirty first thirty first Jan two thousand five। मैं फिर से बता दूं, जो अगला सिक्स मंथ बाद यदि वैकेंसी आती है तब उस समय जो प्रॉबेबल जो डेट ऑफ बर्थ रहेगा वो सिक्स मंथ बढ़ जाएगा आगे, एंड वो हो जाएगा फर्स्ट अगस्त 2001 से लेके थर्टी फर्स्ट जुलाई फाइव, ठीक है, 2005। और यदि एक साल बाद वैकेंसी आती है, इन केस कुछ और प्रॉब्लम होता है कोविड की वजह से, तो आप सीधा एक साल जोड़ दें, मतलब फर्स्ट फाइव 2002 से लेके थर्टी फर्स्ट जुलाई 2005 तक। तो बस यही इन्फॉर्मेशन था। और किसी और हाँ, इंपॉर्टेंट बात, आंखों का ध्यान दें। अननेसेसरी का बहुत सारे वीडियोस देख के कि कहाँ पे छोटी छोटी अपडेट, ये देख लो वो देख लो ये जान लो, आप अपना समय बर्बाद ना करें, तैयारी रखिए। इस बार ना सही अगले बार आपको चांस पक्का मिले और आप सिलेक्ट होएं। और कई सारे कैंडिडेट्स तो बहुत छोटे छोटे, किसी ने किसी ने एक महाराष्ट्र से कैंडिडेट जो है उनका मेरिट से वो बाहर आ गए। तो आप ऐसे डिसअपॉइंट न हो कि नेवी ने क्या कर दिया, ज़िंदगी बर्बाद हो गई। आप सोल्जर का एटीट्यूड नहीं है ये, सेलर्स का एटीट्यूड नहीं है। आप सेना जब ज्वाइन करने वाले हैं तो उसके लिए एक हाईली मोटिवेटेड आदमी चाहिए, तो आप वो वो पर्सनैलिटी बनिए और तभी जाके आगे लाइफ में प्रोग्रेस कर सकते हैं। Life is not about navy और एयरफोर्स और एनी अदर एग्जामिनेशन, नो, आप बहुत इंपॉर्टेंट है। और आगे भी फ्यूचर में आपको बहुत सारे एडमिट कार्ड इशू, फेल वाले इशू, पास वाले इशू, जो अच्छा पर्सनालिटी कॉन्फिडेंट मैन वही है जो इन सारी चीज़ों से उभर के आगे बढ़े और अपने करियर को शेप करे। आप बहुत इंपॉर्टेंट है अपने लिए, अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए। तो हाईली मोटिवेटेड रहिए और भगवान करे कि आप इसमें ना सही या अगले बार में सेलेक्ट हो या एयरफोर्स या दूसरे जो सिविल एग्जामिनेशन है जो टेन प्लस टू बेस के ऊपर है उस पर आपको कहीं भी नहीं होता तो आगे की पढ़ाई कंटिन्यू रखें, आप डेफिनेटली बहुत अच्छा करेंगे। तो इसी के साथ मैं अपनी बात को खत्म करता हूं। यदि अभी भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि सब्सक्राइब कर लिया है तो लाइक शेयर एंड कमेंट करके मुझे आप और एनर्जी दीजिए ताकि ऐसे ही बेहतरीन वीडियोज मैं आपकी तैयारी के लिए बना सकूं। Thank you so much for watching, best wishes, get selected, जय हिंद।